हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel SST study point पर। दोस्तों आज के वीडियो में कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाया हूं और ये क्वेश्चन जो है हमारे जो political science का 12th class political science का जो चैप्टर है sixth environment and natural resources, पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन, इससे संबंधित कुछ और क्वेश्चन मैंने बना दिए हैं। उसको जो है आप देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाले जो प्ले लिस्ट है वहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आज के वीडियो का जो पहला क्वेश्चन है इस चैप्टर का जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो है संसाधनों की भू राजनीति पर टिप्पणी लिखिए। संसाधनों की भू राजनीति होता क्या है, इस पर जो है आ, पूरा आ, जो है आंसर इसका पूरा बताऊंगा। भू राजनीति को जो है Geo politics भी कहा जाता है। अगर आए कि Geo politics पॉलिटिक्स से क्या अभिप्राय है, Geo politic, तो आपको जो है यही सब लिखना है उसमें भी, या भू राजनीति पूछा जाए तो उसमें भी यही सब लिखना है। दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर में ये भी काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो भू राजनीति पर पूरा आंसर देखिए क्या है, क्या आपको लिखना है। पश्चिमी शक्तियों के विश्वव्यापी प्रयास का, विश्वव्यापी प्रसार का, ठीक है, प्रसार यानी विश्वव्यापी प्रसार का एक मुख्य साधन और उद्देश्य संसाधन थे। पश्चिमी देश जो है अधिक शक्तिशाली किसके मदद से बने, संसाधन के मदद से बने। आप देखेंगे ब्रिटेन में क्या आया था, ब्रिटेन का जो था एक टाइम में पूरे समुद्र पर क्या था, अधिकार था। ठीक है, जल संसाधन पर अधिकार था। तो जल क्या है, एक संसाधन है, और पूरे नाव जो है आ, जो जल संसाधन जो थे, जल पर चलने वाले जो भी साधन थे उस पर पूरा नियंत्रण किसका था, इंग्लैंड का था। तो इंग्लैंड भी जो है शक्तिशाली देश रह चुका है एक टाइम। ठीक है, तो पश्चिमी देशों के पास जो है अधिक संसाधन थे, जिसके कारण क्या हुआ, उनके शक्तियों में वृद्धि हुआ। ठीक, पश्चिमी शक्तियों के विश्वव्यापी प्रसार का एक मुख्य साधन और उद्देश्य संसाधन थे। संसाधनों से जुड़ी भू राजनीति को पश्चिमी दुनिया ने अधिकतर व्यापारिक संबंध, युद्ध और शक्ति के संदर्भ में दे संदर्भ में सोचा। अब इन्होंने जो है जो संसाधन थे उसके उस उसको जो है व्यापार के संबंध में देखा, युद्ध के तरीके से भी उनको प्राप्त करना चाहा और शक्ति के संदर्भ में भी देखा कि मतलब जो जिन पर जो है प्राकृतिक संसाधन या फिर ये जो भू संसाधन या भू राजनीति से संबंधित जो भी संसाधन होंगे और वो क्या होगा, अधिक शक्तिशाली होगा। तो इस संबंध में जो है उन्होंने देखा। ठीक, इसके बाद देखिए शीत युद्ध के दौरान विकसित देशों ने संसाधनों की सतत आपूर्ति के लिए कई उपाय किए। कई उपाय किए मतलब इसके प्राप्ति के लिए, संसाधनों की प्राप्ति के लिए क्या किया उन्होंने, पश्चिमी देशों ने कई उपाय किए, जैसे संसाधन दोहन क्षेत्रों तथा समुद्री परिवहन मार्गों के चारों ओर सेना की तैनाती की। ठीक है ना, ताकि संसाधनों का दोहन ना हो सके और उस पर जो है क्या कर सके, अपना अधिकार जता सके।
ठीक, समुद्री परिवहन जो थे, परिवहन एक टाइम क्या था, ब्रिटेन का पूरा अधिकार था समुद्र पर, ठीक है, जिसके कारण क्या बना, वो शक्तिशाली बना। तो ऐसे ही जो है पश्चिम के देश जो है संसाधनों के महत्व को समझने लग गया और वो क्या करने लग गए, संसाधनों की घेराबंदी करने लगे, चारों चारों ओर जो है संसाधनों के चारों ओर जो है सेना तैनात करने लगे और अपना अधिकार जताने लगे, ठीक है ना। तो संसाधनों को लेकर भी जो है काफ़ी पॉलिटिक्स चली है कई देशों में, युद्ध भी हुए है संसाधन को लेकर, जल को लेकर, नदी को लेकर, तेल को लेकर, इन सबको लेकर क्या हुआ, युद्ध भी हुए हैं, ठीक। महत्वपूर्ण संसाधनों का भंडारण, संसाधनों के उत्पादन, देशों में मनपसंद सरकारों की बहाली आदि, इसका उद्देश्य संसाधनों तक अपनी पहुंच रखना है। अब देखिए इन्होंने जो है संसाधन प्राप्त के लिए संसाधन को प्राप्त करने के लिए पहला क्या किया कि इन्होंने संसाधनों के आसपास वाले क्षेत्रों में अपने सैनिक तैनात कर दिए, और दूसरा क्या किया, संसाधनों के भंडारण करने के लिए क्या किया इन्होंने, उत्पादक देशों में मनपसंद सरकारों की बहाली की, ताकि जो है अपना स्वार्थ सिद्ध कर सके, ठीक है ना। अपने पसंद के अनुसार सरकार बनाने का प्रयास किया दूसरे देशों में जहाँ पर संसाधन से संपन्न, जो संसाधन से संपन्न देश थे, ताकि मतलब अपनी क्या कर सके, स्वार्थ पूर्ति कर सके, ठीक है, संसाधनों की पूर्ति कर सके उस सरकार के माध्यम से, ठीक। तो ये जो है तरकीब अपनाई उन्होंने, ठीक है ना। तो ये क्या है, एक एक तरह से संसाधन प्राप्त करने की राजनीति है, ठीक है, इसीलिए क्या कह रहे हैं इसे, Geo politics कह रहे हैं, ठीक। तो देखिए इसके बाद तेल जो है, तेल भंडारण क्या है, तेल तेल भंडार जो है एक महत्वपूर्ण संसाधन है, ठीक है। इस तरीके से हेडिंग बनाना है, एक तो तेल का, लकड़ी का, जल का, इन सब का हेडिंग बना के उसके आगे दो तीन लाइन चार लाइन लिख देना आपको, ठीक है। तो Geo politics में यही सब बातें आपको लिखनी है। तो देखिए तेल भंडारण ये किस प्रकार महत्व है, विश्व में तेल निरंतर महत्वपूर्ण संसाधन रहा है। यह न केवल ईंधन के रूप में प्रयोग होता है बल्कि इसके साथ अपार संपदा भी संपदा भी है। इसी कारण इस पर अधिकार करने के लिए संघर्ष होता रहा है, जिसका उदाहरण पश्चिमी देश, ठीक है ना, पश्चिमी पश्चिम और मध्य एशिया के क्षेत्र हैं, ठीक है ना। अरब कंट्री हो गए काफ़ी सारे, मध्य एशिया वाले क्षेत्र और पश्चिमी देश भी जो है इसका क्या रहा है, उदाहरण रहा है। सैन्य संघर्ष भी देखने को मिला है तेल को लेकर। ऑपरेशन इराकी फ्रीडम 2003 में चलाया गया था अमेरिका द्वारा, 2003 में ऑपरेशन इराकी फ्रीडम चलाया गया था, ठीक है ना। इराक पर अमेरिका ने हमला किया यह बोलकर कि इराक जो है अवैध तरीके से हथियार बना रहा है, परंतु सर्च में पता चला कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है, जांच पड़ताल में पता चला ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि अमेरिका क्या करना चाहता था, इराक के पास जो तेल संसाधन है उस पर कब्जा करना चाहता था, ठीक है दोस्तों। तो ये क्या है, इसका एक उदाहरण है, क्योंकि तेल एक महत्वपूर्ण संसाधन है और इसे प्राप्त करने के लिए ये सब कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। मध्य एशिया क्षेत्रों में भी कई बार तेल तेल को या संसाधन को लेकर क्या हुआ है, तेल संसाधन को लेकर युद्ध होते रहते हैं हमेशा, ठीक है ना। खाड़ी देशों में भी होते रहते हैं, अरब कंट्रीज़ में यहाँ पर होते रहते हैं। तो ये तेल जो है एक मतलब महत्वपूर्ण संसाधन है, ठीक। इसके बाद देखिए पानी, जल ये भी क्या है, महत्वपूर्ण संसाधन है। विश्व राजनीति में पानी भी एक महत्वपूर्ण संसाधन है। आज विश्व के कई भागों में पानी के कमी के अतिरिक्त स्वच्छ जल का भी अभाव है। ठीक है, पानी की कमी तो है ही, लेकिन स्वच्छ जल का भी अभाव है। पीने योग्य पानी भी जो है बहुत कम है, आपको पता ही होगा, पढ़ा ही होगा साइंस में भी। ठीक है, संभावना यह भी है कि भविष्य में अगर विश्व युद्ध हुआ तो क्या होगा, जल युद्ध होगा। ठीक है ना, जल को लेकर युद्ध होगा, विश्व युद्ध अगर अगला हुआ तो। यह कई जो है विशेषज्ञ का यह मानना है। 1950 और 1960 के दशक में इजरायल, सीरिया तथा जॉर्डन के मध्य संघर्ष हुए जल को लेकर। जल को लेकर जो है इन देशों के बीच में जो है संघर्ष हो चुके हैं। और इनके अलावा अगर आप देखें तो भारत के भी मतलब जल को लेकर विवाद हैं, जैसे पाकिस्तान और भारत के बीच जो है सिंधु जल के बंटवारे को लेकर विवाद है। उसके बाद फिर बांग्लादेश और भारत के बीच में ब्रह्मपुत्र और गंगा नदी के जल बंटवारे को लेकर विवाद है। तो मतलब बहुत सारे देशों के बीच जो है जल विवाद है। तो पानी भी क्या है, पानी को लेकर लड़ाई हो रहा है विश्व में, यानी पानी का महत्व बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा है। जल भी जो है क्या है, एक महत्वपूर्ण संसाधन है। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या है, Geo politics है, जियो पॉलिटिक है, आ, मतलब भू राजनीति है। और इसको प्राप्त करने के लिए लोग जो है राजनीतिक तरकीब भी अपनाते हैं, इसीलिए Geo politics कहा जाता है और महत्वपूर्ण संसाधन है ये सब। ठीक, तो ये हो गया भू राजनीति पर क्वेश्चन, इसको अच्छे से याद कर लें। इसके बाद देखिए एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को रोकने के लिए भारत सरकार द्वारा उठाए गए किन्हीं चार कदमों का, कदमों की व्याख्या कीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ग्रीन हाउस गैसेज जो है carbon dioxide, methane, C F C, इन सब, ये सब जो है जहरीले गैसेज होती है जो क्या करते हैं, वैश्विक ताप वृद्धि बढ़ाते हैं। ठीक है ना, तो इनको रोकने के लिए भारत ने कौन-कौन से कदम उठाए हैं, भारत सरकार द्वारा क्या कदम उठाए गए हैं। देखिए 2001 में ऊर्जा संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। ठीक है, ऊर्जा संरक्षण अधिनियम पारित किया गया ताकि ऊर्जा को बचाया जा सके। ठीक है, इसके बाद देखिए वाहनों में स्वस्थ ईंधन का प्रयोग किया जाना चाहिए। स्वस्थ ईंधन यानी सीएनजी का प्रयोग किया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए भारत में नेशनल ऑटो फ्यूल पॉलिसी के अंतर्गत वाहनों के लिए स्वस्थ ईंधन अनिवार्य कर दिया गया। स्वस्थ ईंधन जो है सीएनजी गैस को बोल रहे हैं, क्योंकि इससे जो है बहुत कम पोल्यूशन होता है, बहुत कम धुआं निकलता है, जिससे पोल्यूशन बहुत कम होता है। ठीक है ना, इसीलिए जो है इसे स्वस्थ ईंधन कह रहे हैं, सीएनजी। दिल्ली में सीएनजी की बसें और ऑटो चल रही है। अब तो बैटरी वाले रिक्शे और बैटरी वाले कई सारे गाड़ी ये सब आ गए हैं, कार हो गया, बस आ गया, ये सब आ गए हैं। तो ये सब जो है भारत सरकार द्वारा चलाए गए एक मतलब कानून है, जिससे पर्यावरण को क्या हो सके, नुकसान ना हो ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है ना, और ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में भी कमी की जा सके, ठीक। इसके बाद देखिए 2003 में बिजली अधिनियम में पुनर्नवा, पुनर्नवा यानी दोबारा से जो है दोबारा से बिजली बनाया जा सके, जैसे सौर ऊर्जा से या जल ऊर्जा से, इन सबसे जो है बिजली बनाया जा सके, तो इनको क्या किया गया, बढ़ावा दिया गया, ठीक है ना। तो ये जो है सौर ऊर्जा इन सबको बढ़ावा देने के लिए भी अधिनियम बनाया गया भारत सरकार द्वारा, ताकि कोयले, पेट्रोल इन सब का यूज कम हो और ग्रीन हाउस गैसेस का, गैसों का जो है उत्सर्जन भी कम हो, जिससे पर्यावरण को नुकसान ना हो। तो ये सब जो है अधिनियम चलाए गए ताकि ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन कम हो, ठीक। अभी प्राकृतिक गैस के आयात और स्वच्छ कोयले के उपयोग पर आधारित प्रौद्योगिकी को अपनाने की तरफ रुझान बढ़ा है, ठीक है। प्राकृतिक गैस जैसे सीएनजी गैस, इन सब के, इन सबको मंगाने और स्वच्छ ईंधन के प्रयोग करने पर, प्रयोग करने, स्वच्छ कोयले के उपयोग पर, उपयोग पर आधारित प्रौद्योगिकी को अपनाने की तरफ क्या किया गया, कदम उठाया गया भारत सरकार द्वारा, ताकि पोल्यूशन कम से कम हो और ग्रीन हाउस गैसेस का, गैसों का उत्सर्जन कम से कम हो और वैश्विक ताप वृद्धि में कमी आए, ठीक है, global warming में कमी आए। दो हज़ार दो में kyotoprotocol पर हस्ताक्षर एवं उसका अनुमोदन किया, ठीक है। भारत ने जो है kyotoprotocol का समर्थन किया, किया, ठीक है। kyotoprotocol किस लिए लाया गया था? ग्रीन हाउस, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करने के लिए लाया गया था, ठीक है दोस्तों। तो इसका भी समर्थन किया भारत ने। इसके बाद देखिए 2005 में जी एट की बैठक, जो बड़े-बड़े कुछ देश है इन्होंने जो है पर्यावरण से संबंधित बैठक किया पर्यावरण संरक्षण को लेकर, तो इसका भी जो है भारत ने क्या किया, आ, समर्थन किया, इस, इसके, इस पर जो है जोर दिया, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी पर भारत ने जोर दिया, ठीक। इसके बाद देखिए भारत में पर्यावरण की सुरक्षा एवं संरक्षण के लिए 2010 में राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण एनजीटी की स्थापना की गई, ठीक है ना। भारत में एनजीटी, एनजीटी, ठीक है, नेशनल, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ठीक है, इसकी स्थापना की गई पर्यावरण की सुरक्षा एवं संरक्षण को लेकर। इसमें जो है कई सारे पर्यावरण संरक्षण से संबंधित नियम सुझाए गए जिसको फॉलो करने पर बल दिया गया, ओके। तो ये था भारत सरकार द्वारा वैश्विक ताप वृद्धि को रोकने के लिए या ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को रोकने के लिए जो कदम उठाए गए भारत सरकार द्वारा या पर्यावरण के संरक्षण को लेकर जो कदम उठाए गए उस पर ये क्वेश्चन है। अगर आंसर आए तो क्वेश्चन आए ये कि मतलब ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को रोकने के लिए या पर्यावरण संरक्षण के लिए भारत का क्या योगदान रहा है, तो आपको यही सब पॉइंट लिख देना है, या भारत सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण करने के लिए कौन-कौन से कदम उठाए गए, तो ये सब पॉइंट आपको लिखना है। चार नंबर छः नंबर में ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है।
तीसरा प्रश्न देखिए, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर आपको पता है तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। पर्यावरण से जुड़े पर्यावरण से जुड़े अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नाम लिखिए। एक नंबर में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो डायरेक्ट आपको लिखना है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, unep, ठीक है। unep जो है संगठन है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन है पर्यावरण से संबंधित, और ये कब आया था? 1972 में आया था, ठीक है। अगर पूछा जाए कि unep की स्थापना कब हुई थी तो 1972 में स्थापना हुई थी, और इसका फुल फॉर्म पूछा जाए तो आपको लिखना है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, ठीक है दोस्तों। तो ये क्या है? एक पर्यावरण से संबंधित एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। क्वेश्चन भी यही पूछा गया है कि पर्यावरण से जुड़े अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नाम लिखिए, तो आपको लिखना है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, unep भी लिख सकते हो, ठीक है, लेकिन हिंदी में लिखना है unep। इसका फुल फॉर्म भी याद कर लें आप, यूनाइटेड नेशन environment प्रोग्राम 1972 में आई। यह क्यों लाया गया था? पर्यावरण और इससे संबंधित, पर्यावरण और पर्यावरण से संबंधित जो भी मामले हैं उसका जो, उसको जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उजागर करना या अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को प्रोत्साहित देना, पर्यावरण संरक्षण को जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कार्य करना, पर्यावरण संरक्षण, संरक्षण से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कार्य करने के लिए इस संगठन को लाया गया, ठीक है। इसका काम क्या है? तो इसका पहला काम देखिए क्या है। पहला काम अगर पूछा जाए कि मतलब unep की स्थापना कब हुई या unep का फुल फॉर्म लिखिए और इसके दो कार्यों का वर्णन करें, या unep की स्थापना कब हुई इसके दो काम लिखें, या क्वेश्चन पूछा जा सकता है पर्यावरण से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नाम लिखें और उसके जो है दो कार्य भी लिखें। तो पहला काम आपको लिखना है पर्यावरण से जुड़ी unep के जो unep का जो काम है वो पहला काम देखिए। पहला काम है पर्यावरण से जुड़ी समस्याओं का सम्मेलन कराना, ठीक है ना। पर्यावरण से जुड़ी समस्याओं का सम्मेलन कराने का काम कौन करता है? unep करता है, ताकि विश्व भर में पर्यावरण संरक्षण को लेकर जागरूकता को बढ़ावा दिया जा सके, ठीक है। उसके बाद दूसरा काम आपको क्या लिखना है, देखिए दूसरा इसका काम जो है पर्यावरण के विषय पर अध्ययन को बढ़ावा देना, ठीक है। environmental स्टडी को बढ़ावा देने का काम करता है ये, ठीक है, ताकि जागरूक हो सके लोग और पर्यावरण संरक्षण पर ध्यान दे, पर्यावरण संरक्षण में अपना योगदान दे सके, ठीक है। तो ये दो कार्य हैं और इसकी स्थापना 1972 में हुई थी, बता दिया। unep का फुल फॉर्म बता दिया, ठीक है। unep का फुल फॉर्म क्या है? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज की वीडियो में ये तीनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं जो मिड टर्म एग्जाम में और board exam में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इस, इनको जो है अच्छे से याद कर लें और अपने दोस्तों के पास भी शेयर ज़रूर कर दें, ठीक है दोस्तों। और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट भी ज़रूर करें।